मुख्य समाचार राज़ी के मुख्य सचीव नरेश कुमार ने कहा कि कोरोना संक्रमन के राज़ानी छेत्र में बढ़ते मामले को देख कर लिया गया फैसला रास्ट्रपती रामनाथ कोविन ने धम चक्र दिवस समारो का किया उठखाटन कहा भगवान बोध के प्रथन उपदेशों का है विशेस बहत्व प्रथान मंत्री नरेंदर मोधी ने कहा भगवान बोध ने विश्व को दिया शांती अहिंसा और सबका सम्मान करने का संदेश भारतिय सेना राज्य के कामिंग सेक्टर में तीन पोर्टर कंपनी के गठन के लिए कर रही है युवाव की भरती मुख्य मंत्री पेमा कान्डू ने महार रेजिमेन के पोर्टर स्थापना दिवस समारों में लिया भाग युवाव से कहा यह केवल गोजगार का आश्यर नहीं बलकी देश सेवा का भी स्वरणी मोका राज्य के मुख्य सचीव नरेश कुमार ने आज राज्य सचीवालेव में समवादाताओं को संबोधित करते हुए पिछले कुछ दिनों में राजदानी छेत्र इटानगर में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्दे नजट 6 जुलाई से 12 जुलाई तक पूरे छेत्र में लोगडाउन लागू करने की कुछणा की स्रीकुमार ने कहा कि स्वास्ते विभाग और जिला प्रसासन से विचारवी मर्स के बाद कल राज़ानी टानगर में आगामी सोमवार को सुबह पांच बजे से रवीवार को शाम पांच बजे तक लागू किये जाने वाले लोगडाउन के दिशान निर्देशों के बारे म पास था, positive COVID-19 special capital reason में, वो 43 बढ़के करिकरी ब 89 तक पोंच किया तो ये इसको मध्या ने जा रखते हूना है decision दिया है कि जो सुमवार है, coming Monday है, that is 6th July 2020, सुबह पांच बजे, morning 5 a.m. और till Sunday, next to next Sunday, that is at 12th of July, शांग के 5 बजे तक हम lockdown रखेंगे, पुरा special capital reason था, और क्योंकि लाइफ चलनी है, तो लाइफ चलने में कुछ हमें exemption भी देने पड़ते हैं, चाहे वो माम लिजेगा के health की emergency है, fire की emergency है, law and order की emergency है, या रोज मरा खाने पीने की चीज़ों की जबवत है, तो उसके लिए जो exempted category हम allowed करेंगे, Monday से, और शांग के next to next Sunday तक हम आपके थूर सारी जन्ता के समक्ष खल पेश कर देंगे, आप जो कोछेरियाज हैं, जहां पर के हम यह मांग के चल रहे हैं कि जहां पर के there is a need for containment of the activities, तो हमारे टेप्टी कमिश्णर जाम और दोनों हमारे अडिस्टिक मेडिकल आफिसर जाम और से सर्फल के वो एरिया भी identified कर देंगे, कि जहां पर के activities को strictly controlled किया जाएगा, तो उस पर हम जब कारवाई करेंगे, तो वो भी हम आपके साथ कल जब exempted category को share करेंगे, तो stand कर लेगे, हमारा मुख्य विशय जो मुख्य उद्देश है, वो यह है कि COVID-19 का negative impact हमारे अरुणाचल परदेश में ना रहे, और उसके तहत आपके द्वरा हमियाब से खुजारिश करेंगे कि सभी लोगों को, सभी लोगों को यह आप बार बार यह कहें, कि एक social distancing या physical distancing जिसको हम कहते हैं उसको ensure करें, मास्क है उसको use करें, हमारे स्टेट में पाने की कोई कमी नहीं है, तो जितना जबार रेगुरली हाथ वगरा दोए, हाइजीन जितना है, जादा से जादा maintain करें. देश में अब तक 3,94,227 COVID रोगी उपचार के बाद स्वस्थ हो चुके है, पिछले 24 घंटे में इस वाइरस से 14,335 रोगी ठीक हुए है, स्वस्थ होने की दर लगभग 60.80 प्रतिशत हो गई है, केंद्रिय स्वास्थे और परिवार कल्यार मंत्राले ने कहा है कि पिछले 24 24 घंटे में 22,771 लोगों में संक्रमन की पुष्टी हुई है, अब देश में COVID मरीजों की कुल संक्या 6,48,315 हो गई है, एक दिन में 2,442 लोगों की मृतिव के साथ ही मृतिकों की कुल संक्या 18,655 हो गई है, इस समय देश में 2,35,433 मरीजों का इलाज चल रहा है, अरुना प्रदेश में कल 20 और लोगों में COVID-19 की पुष्टी हुई ही, इसके साथ ही राज में COVID से संक्रमित लोगों की संख्या 252 हो गई है, इस समय कोवीट के 175 मरीजों का इलाज चल रहा है, जबकि 75 मरीज स्वस्थ हो चुके है, और एक मरीज की अब तक मृतिव हुई है, राज म कोवीट संक्रमन के सभी मामले क्वारंटीन केंद्रों से आये है, और वे अन्य राजू से लोटे लोगों से जुड़े है, संक्रमित लोगों में COVID-19 केंद्रों में तेनात स्वास्त कारे करता भी है, अरुनाचल प्रदेश सरकार ने अन्य राजू से लोटे सभी लोगों क संस्थागत कॉरंटीन में रहना अनिवारे कर दिया है इन केंद्रों में तीन दिनों के बाद स्वैप के नमुनी लिये जाते हैं राश्डपती राम्नात कोविन ने आशाट पूरणी मा पर धम चक्र दिवस समारों का आज राश्डपती भवन से उत्झार्टन किया समारों का आयजन केंद्रिय संस्कृत मंत्राले के सहयोग से अनतराश्ट्रिय बोध परिसंख ने किया है राश्टरपती कोविन्त ने कहा कि बोध दर्शन में भगवान बोध के प्रथम उपदेशों का विश्य इस महत्व है उन्होंने कहा कि धम चक्र दिवस वाराडसी के निकट सारनाथ में पहले पांच शिश्य को भगवान बोध के प्रथम उपदेश की सुर्थी में मनाया जाता है बोध धर्म वलंबी इसे धर्म चक्र प्रवर्तन दिवस के रूप में मनाते हैं इस अफसर पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कि भगवान बोध के आठ उपदेश विभिन समाजों और रास्ट्र के कल्यार का मार्क प्रशस्त करता है अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि भगवान बोध ने जीवन जीने का सही मार्क दिखाया और विश्व को शांती तता अहिंसा और गरीबो महीलाओ सहित सभी लोगों के सम्मान का संदेश दिया प्रधान मंत्री ने कहा आज समय की आवशक्ता अधिक से अधिक लोगों को बोध दर्सन से जोडने की है इस कारिकरम को केंद्रे खेल मंत्री किरिन डिजजू ने भी संबोधित किया अधिक लुत्पूर्ण Today as the pandemic ravages human lives and economies across the globe, the Buddha's message serves like a beacon. he advised people to shun greed, hatred, violence, jealousy and many other vices to find happiness our youth if you want to see a great example of how hope, innovation and compassion can remove suffering it is our startup sector लेड बावर यूफ ब्राइट यंग मिट्सार फिंद ए इन इन सोलुशन तो गलोब प्रोब्लम्स इंडिया है उन अप बाव भड्थेस आप उको स्थेंट अग्यों जातु अध्या एक प्राइट कर दो अगर प्राइट बाट इस तो अड्रव अग्यों अग्यों अग्यो and show the way ahead, at times, they will even calm you down or cheer you up. In Buddhism, the moon is an enduring symbol of truth and enlightenment. As we approach Asadda Purnima, one of the most auspicious full moon days, what has been an extremely testing year for humanity, collectively, we must continue to work towards upholding truth, principles and teachings of great Buddha to achieve a mutually beneficial coexistence and prosperity for all the humankind. भारतिय सेना इस महीने कामेंग सेक्टर में तीन पोर्टर कमपनी के गठन के लिए अठारा सोर युवाव की भरती कर रही है. पोर्टर पत के लिए भरती प्रक्रिया गत एक जुलाई से शुरू हो गई है और यह तावांग और दिरांग में बारह जुलाई तक चलेगी. मुख्य मंत्री पेमा खांडू ने गत शुक्रवार को वेस्ट कामिंग जिलिय में भारती सेना के महार रेजिमेंट के पोर्टर स्थापना दिवस समारों में हिस्सा लेते हुए रिकूट्मेंट रेली में भाग ले रहे राज्य के युवाव को प्रुच्साहित किया. मुख्य मंत्री चौनामेन ने कहा है कि अरुनाचल सरकार ने राज्य के सभी 25 जिलों में कुल 356 मेगा वाट छमता वाली 135 लगू जल विध्यूत परियोजनाओं को विक्सित करने का निरने लिया है. वीडियो कंफरेंसिंग के जरिये केंद्रिय बिजली मंत्री आर के सिंग द्वारा आयोजित राज्य के उर्जा मंत्रियों के सम्मेलन में भाग लेते हुए उप मुख्य मंत्री ने बताया कि लगू जल विध्यूत परियोजनाओं से सम्मंदित कारे योजना सम्मंदी प् कराने का नुरोथ किया उन्होंने केंद्रियों बिजली मंत्री को बताया कि राजे में इंटीग्रेटट पावर डिवलप्मेंट सिस्टम और दीन दयाल उपाध्याई योजना के अंतरगत किये जा रहे कारियों को इस साल के अंत तक पूरा करा लिया जाएगा समेलन में सभाध छेत्र में विकास पर योजनाओं की प्रगती का जायजा लिया और एजन्सियों से समय पर कारे को पूरा करने का निर्देश दिया स्री नालो ने खेलो इंडिया कारिक्रम के तहद नाचो आंचल के ओजारिंग में निर्मान धिन मल्टी यूटिलिटी इंडोर स्टेडियम के कारे का निर्दखण किया उन्होंने CM डिस्ट्रिक्ट इनोवेशन और चैलेंजड फंड के तहद नाचो ने कन्वेंशन हॉल के निर्मान और सिजिरिंग ने ग्रामिड बैंक का निर्दखण किया केंद्रिय खेल मंत्री किरिन रिजुजु ने कहां कि उनका मंत्राले दोहजार चौबीस और दोहजार अठाइस के ओलम्पिक खेलों के लिए युवा चेंपियन एथलीट बनाने के उदेशी से टारगेट ओलम्पिक पोडियम सिकम जूनियर आरम करेगा अभी टॉप्स योजना सीनियर अथलीट के लिए है जिनकी पहचान उलम्पिक प्रतिस परधाओं में पदक हासिल करने वाले खेलाडियों के तौर पर की गई है इसमें भारत के शीर्स अथलीट शामिल है स्री रिजुजु ने कहा कि जूनियर खिलाडियों को इस योजना से जोडने का उदेश है कि दोहजार अठाइस के लाइस एंजलिस ऑलम्पिक में भारत शीर्स दस की वरियता में शामिल रहे खेल मंत्री ने फिट है तो हिट है फिट इंडिया वैबनर के दोरान यह बात कही इस वैबनर में मानव संसादन विकास मंत्री रमेश पोख्रियाल निशंक ऑलम्पिक पदक विजेता बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंधू और भारतिय फुटबोल कप्तान सुनिल छेतरी ने भाग लिया स्री रिजुजु ने कहां कि जूनियर टॉप्स में कई कारिक्रमों पर विचार किया जा रहा है जिसमें प्रतीभा की पहचान उन्हें विशेश प्रशिक्छंट देना अनुभव हासिल करने के लिए बाहर भेजना सर्वस्रेश्ट कोच से तो उसका हम पूरा हम समभा लेंगे सरकार गवर्मनेंट विल टेक केर अफिए लिए लेंगे तो उसका परिवार को पैरंस को टेंशन नहीं होगा तो मैं शॉट में बता रहा हूँ यह ड्रीम इसले की ऑलंपिक्स में या वोल्ड चैंपिंशिव में हम इंडिया जो है क्यों हो सकते हैं वी हंगे सबुआर काइब पूमेंट उसफोर्स कि इसले प्राम इनस्टास पर्स काम, क्या सब्सक्राइश आदेशनगेता क्यों नहीं होगा इसलें प्राम मिनिस्तर विजिलाइश एंग्या प्रुट्टी की प्राम टास कर्सर माराशन तो आ थिक्या औल तागिन युवा संगठन और औल तागिन छातर संग ने दापुरी जो डिग्री कॉलेज से तीन लेक्चरर का ट्रांसफर किये जाने और उनका रिलीवर न दिये जाने पर नाराजगी वैक्त की है इन संगठनों ने दापुरी जो डिक्री कॉलेज के प्रिंसिपल को सोपे एक ग्यापन में कहा है कि पहले से ही सिक्षकों की कमी की समस्या से जूज रहे इस महाविध्याले में शिक्षक कारे पर बुरा असर पड़ेगा तागिन कल्चरल सोसाइटी ने कहा है कि महाविध्याले में 18 शिक्षकों का प्रावधान है जिसमें से केवल 11 शिक्षक है संगठन ने संबन्दित प्रधिकारियों से महाविध्याले से लेक्चरर का ट्रांसफर करते समय उनका रिलीवर भी देने का आग्रह किया है पासिघाट वैंडर्स एसोसियेशन ने इस्ट सियांग जिला उपायुक्त से कोरोना महामारी के चलते पिछले कई महीनों से पासिघाट नगर्य छेतर में सबजी और अन्य आवशक वस्तूओं की बिक्री के लिए फुटपात पर दुकान लगाने पर लगी रोक को हटाने का आगरह किया है संगठन ने आज पासिघाट में अपनी मांग को लेकर एक जुलूस निकाला एसोसियेशन की सचीव मीती पांगिन ने जिला प्रशासन से वैंडर्स की आजीवी का को ध्यान में रखते हुए ततकाल कदम उठाने का आगरह किया है अरुनाचल समाचार के आज के अंक में इतना ही हम कल फिर हाजिर होंगे अरुनाचल और दिश दुनिया की खबरों के साथ आप देखते रहे हैं अरुन प्रभा नमश्कार अरुनाचल समाचल समाचल समाचल